तो क्या आपने अपने रियल लाइफ में या कहीं पे रोड के साइड में आपने ऐसे मिरर को देखा है, या आपने कभी ऐसे मिरर को देखा है जो थोड़ा अंदर की तरफ हो? या फिर सबसे बेस्ट एग्जांपल की बात कर लेते हैं, आपने अपने घर पे स्पून्स को देखा होगा, चम्मच को देखा होगा। तो चम्मच का जो ये वाला भाग होता है जो अंदर की तरफ होता है, हाँ, उस भाग को आप देखोगे तो उसमें भी आपको अपना इमेज दिखाई देता है, जैसा कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अगर आप उसको उल्टा करोगे तभी भी आपको अपना इमेज दिखाई दे रहा है। मतलब ये सब चीज़ें भी क्या है, मिरर ही है, पर ये नॉर्मल मिरर नहीं है, because इसके अंदर आपको अपना चेहरा वैसा नहीं दिखाई देता जैसे आपके घर में जो प्लेन मिरर्स होते हैं उसमें आप देख पाते हो। तो फिर ये क्या है और इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, कैसे वर्क करता है ये सब, इसके अंदर इमेज कैसे बनता है, अगर आपको ये सब जानना है then आप इस वीडियो को देखो। इस वीडियो में हम ये तो नहीं समझेंगे कि ये इमेज कैसे फॉर्म करता है, because उसके लिए मुझे एक और वीडियो बनाना पड़ेगा। बट इस वीडियो के अंदर हम लोग ये समझ सकते हैं कि ये जो बन रहा है ये सब कौन बना रहा है, मतलब इन टाइप के मिरर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ये सारे मिरर्स जो है ना, इन मिरर्स को हम लोग कहते हैं कर्व्ड मिरर्स। क्या कहते हैं? Curved mirrors. इन्हें कर्व्ड मिरर क्यों कहा जाता है ये तो आप इनको देखकर ही समझ सकते हो, because ये जो मिरर्स है ना, ये देखो जैसे ये वाला मिरर आपने देखा होगा रोड के साइड में, ये मिरर देखो ऐसे बाहर की तरफ ऐसे निकला हुआ है, समझ में आ रहा है क्या? जैसे इस मिरर की बात करो तो ये देखो अंदर की तरफ ऐसे गया हुआ है, ठीक है। जैसे चम्मच की बात करें तो देखो इसमें ये वाला भाग अंदर की तरफ ऐसे गया हुआ है और ये वाला भाग ऐसे बाहर की तरफ ऐसे आया हुआ है, समझ में आया क्या? तो ये ना कर्व होते हैं हमेशा, कैसे होते हैं? कर्व। और प्लेन मिरर कैसा होता है? एकदम फ्लैट होता है, है ना। तो ये कर्व मिरर, प्लेन मिरर तो है नहीं जो एकदम फ्लैट हो, ये कर्व्ड मिरर्स है। ये बात समझ में आ गया। अब जो मिरर अंदर की तरफ धंसा होता है ना, जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है, तो ये सब मिरर्स जो है ना, इनको हम लोग कहते हैं कॉन्केव मिरर। क्या कहते हैं हम लोग? कॉन्केव मिरर, ठीक है। अब कॉन्केव मिरर में क्या होता है? कॉन्केव मिरर में देखो उसका रिप्रेजेंटेशन ऐसा होगा कि ना अंदर की तरफ ऐसा क्या होगा, धंसा होगा, वो ऐसा गुफा बनाते हुए, कैसा बनाते हुए, ऐसे गुफा बनाते हुए, या फिर रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की तरफ होगा, ठीक है। जो लाइट रिफ्लेक्ट होकर जाता है वो लाइट अंदर से रिफ्लेक्ट हो जाता है। और इसके पीछे साइड क्या होता है, इसके पीछे साइड कोटिंग होती है। अब मिरर में कौन सी कोटिंग होती है आपको पता है ना, सिल्वर कोटिंग होती है। तो इसके पीछे साइड क्या होती है, सिल्वर कोटिंग होती है, और उसके ऊपर ब्लैक लेयर लगा देते हैं ना, लीड ऑक्साइड का। चलो ये बात तो हमने पिछले लेक्चर में देखा था तो हमें पता है ना। तो कॉन्केव मिरर क्या होता है? कॉन्केव मिरर एक कर्व्ड ग्लास, एक कर्व्ड ग्लास का क्या है, पीस है। ध्यान सुनो, एक कर्व्ड ग्लास का पीस है जिस पीस के पीछे साइड, बैक साइड में आपने क्या किया हुआ है, कोटिंग किया हुआ है। और इसका जो इनर साइड है, अंदर वाला ये जो साइड दिख रहा है, इस साइड के अंदर क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है। इस साइड से क्या होता है, लाइट ऐसे रिफ्लेक्ट होकर जाती है, लाइट ऐसे रिफ्लेक्ट होकर जाती है। ये बात क्लियर हो रहा है?
तो ऐसे मिरर को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्केव मिरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉन्केव मिरर। ठीक है, तो आओ जरा इसका डेफिनेशन देखते हैं। तो डेफिनेशन है, if the inner surface of a spherical mirror is reflecting surface then it is called concave mirror. Now यहाँ पर ना आपने स्फेरिकल मिरर का ये पॉइंट देखा। अब ये स्फेरिकल मिरर क्या होता है, तो ध्यान से समझो, स्फेरिकल मिरर कोई एक बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है। स्फेरिकल मिरर ना एक स्पीयर शेप का ना ग्लास होता है जो अंदर से ना खाली होता है, इसलिए उसको ना हॉलो ग्लास स्पीयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हॉलो ग्लास स्पीयर, क्योंकि वो अंदर से एकदम खोखला होता है, अंदर से खाली होता है। ठीक है, तो अगर आपके पास ना कोई एक बड़ा सा ग्लास का स्पीयर है, हॉलो ग्लास स्पीयर है, और उसके अंदर आप देख रहे हो कि आपने कोटिंग कहाँ से किया हुआ है, बाहर से, बाहर से कोटिंग किया हुआ है। देखो ये स्पीयर के मैंने बाहर साइड कोटिंग किया हुआ है ऐसे कर्व्ड में, और अंदर की तरफ क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। अंदर की तरफ क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, है ना। तो ऐसे टाइप का जो होता है ना मिरर, उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्केव मिरर। अब ये एक स्पीयर से ही बना हुआ है ना, इसलिए मैंने यहाँ पे स्फेरिकल मिरर लिख दिया। ठीक है, अब डेफिनेशन पढ़ के देखो। इफ द, क्या लिखा हुआ है, if the inner surface of a spherical mirror, ये स्फेरिकल मिरर है, अगर इसका इनर सरफेस कैसा है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, अगर इसका इनर सरफेस ही क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, then it is called concave mirror. तो उस मिरर को आप क्या बोलोगे, concave mirror. See very easy. Okay, अब एक बात हमेशा याद रखना कि जो कॉन्केव मिरर होता है ना, उसके अंदर जो इमेज फॉर्म होती है ना, वो हमेशा इन्वर्टेड होती है। कैसी होती है, inverted. Now sir what do you mean by inverted? Inverted का मतलब होता है कि इमेज हमेशा उल्टा होता है। कैसा होता है, उल्टा होता है। ठीक है, उल्टा होता है मतलब देखो ये कॉन्केव मिरर है, ये वाला, ये वाला एग्जांपल आपका कॉन्केव मिरर का था, इसके अंदर देखो इमेज कैसा उल्टा बना हुआ है, है ना। जैसे इसी की बात करो, आप ट्राई करना चम्मच के अंदर, है ना, अगर आप देखोगे उसके अंदर आपका जो इमेज बन रहा है ना, वो ज़्यादातर कैसा बनता है, उल्टा बनता है। अच्छा सर, इसमें मतलब सीधा इमेज बनता ही नहीं है क्या? क्या कॉन्केव मिरर में कभी सीधा इमेज नहीं बनेगा, हमेशा इन्वर्टेड इमेज बनेगा? तो इसका आंसर है नो, बनता है सीधा ऑब्जेक्ट, सीधा इमेज आपका बनता है अगर आपका ऑब्जेक्ट ना क्या हो, मिरर के बहुत ज़्यादा क्लोज हो। ध्यान से समझो, अगर आपका ऑब्जेक्ट जो है वो मिरर के बहुत ज़्यादा क्लोज है ना, तब वहाँ पर जो इमेज बनने वाला है वो हमेशा सीधा होगा, है ना। उसको हम लोग बोलते हैं एरेक्ट इमेज। क्या बोलते हैं, एरेक्ट इमेज। बहुत सारी बुक्स में ना उसे अपराइट भी कहा जाता है, पर इट्स ओके. ठीक है, आपके टेक्स्ट बुक के अंदर महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में एरेक्ट बोला गया है ऐसे इमेजेस को। क्लियर रहेगा क्या? पक्का दोनों सेम थिंग है। तो कहने का मतलब है कि जो कॉन्केव मिरर है ना, उसके अंदर अगर आपका जो आपका ऑब्जेक्ट जो है वो मिरर के बहुत पास रहा, कॉन्केव मिरर के बहुत पास रहा ऑब्जेक्ट आपका, तो जो इमेज बनेगा वो सीधा बनेगा, नॉर्मल एकदम। नॉर्मल मतलब जैसे सब बनता है, जैसे इमेज बन रहा है वैसे ही रहेगा, बट सीधा रहेगा इमेज। ठीक है, और अगर आपका ऑब्जेक्ट दूर रहा तो वहाँ पर जो इमेज बनने वाला है वो इमेज कैसा रहेगा, उल्टा बनेगा। अब ये सब क्यों हो पा रहा है, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जहाँ हम लोग ये समझेंगे कि कॉन्केव मिरर से इमेजेस कैसे फॉर्म होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं दूसरे टाइप का मिरर जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर। ध्यान से समझना, कर्व्ड मिरर दो ही होते हैं, एक होता है कॉन्केव मिरर, एक होता है कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्केव मिरर के बारे में हमने अभी बात कर लिया, अभी हम लोग कॉन्वेक्स मिरर के बारे में बात करते हैं, यानी कि ऐसे टाइप का इमेज और ऐसे टाइप का इमेज, ठीक है, ऐसे टाइप का मिरर, सॉरी, ओके। तो कॉन्वेक्स मिरर का रिप्रेजेंटेशन क्या है पहले वो समझो। तो ये ना कुछ ऐसे रिप्रेजेंट होता है, जैसे बाहर की तरफ निकला होता है। कैसे होता है? बल्जी होता है थोड़ा, ऐसा बाहर की तरफ निकला होता है, ठीक है क्या। और इसका जो अंदर का आपको सरफेस दिख रहा है, जो सरफेस अंदर की तरफ है, उधर पे आपने कोटिंग करके रखा है। कौन सा कोटिंग? याद करो, याद करो, यस करेक्ट, कोटिंग होगी कौन सी? सिल्वर की या एल्यूमिनियम की, और उसके ऊपर ब्लैक लेयर लगा दिया जाता है लीड ऑक्साइड का। क्लियर है? तब वो जो ग्लास है वो क्या बन जाता है? मिरर बन जाता है। और इसका जो बाहर का सरफेस है, यानी कि ये वाला जो सरफेस है, ये सरफेस क्या हो जाता है? रिफ्लेक्टिंग बन जाता है। क्या बन जाता है? रिफ्लेक्टिंग। बोलो क्लियर रहेगा बात? पक्का? ओके। अब ये भी क्या है? स्फेरिकल मिरर का ही पार्ट है, है ना। देखो ना, एक स्पीयर से ही बना है ये, पर इस बार स्पीयर में आपने कोटिंग कहाँ किया हुआ है? अंदर साइड, है ना। कर्व्ड वे कॉन्केव मिरर के टाइम पे हमने क्या किया था? आउटर साइड में क्या किया था? कोटिंग किया था। लेकिन कॉन्वेक्स मिरर के टाइम पे इनर साइड हम लोग क्या करेंगे? क्या करेंगे? यस करेक्ट, कोटिंग करेंगे। क्लियर रहेगा क्या? पक्का? बहुत बढ़िया। तो देखो यहाँ पे, if the outer surface of the spherical mirror is reflecting, अगर कोई स्फेरिकल मिरर है जिसका आउटर सरफेस क्या है, ये बाहर का सरफेस क्या है? रिफ्लेक्टिंग है। बाहर का सरफेस क्या है? रिफ्लेक्टिंग है, ठीक है। तो ऐसे टाइम पे जो मिरर होता है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉन्वेक्स मिरर। यानी कोटिंग कहाँ होगी? अंदर से होगी, और रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहाँ होगा? बाहर से होगा। क्लियर रहेगा? ओके। एक और बात याद रखना कॉन्वेक्स मिरर के टाइम पे कि जो कॉन्वेक्स मिरर है ना, उसके अंदर आप ना सब कुछ देख सकते हो, बट छोटा छोटा दिखेगा। कैसा दिखेगा? छोटा छोटा दिखेगा। मतलब कॉन्केव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर के अंदर ना आपको कोई भी ऑब्जेक्ट ना छोटा दिखाई देगा जितना वो होता है, मतलब जितना वो होता है उतना उससे छोटा दिखाई देगा। बट ये कॉन्केव कॉन्वेक्स मिरर की खास बात है कि ये बहुत बड़ा एरिया कवर करता है। मतलब कॉन्केव मिरर में आप जब देखोगे ना कुछ चीज़ को, कॉन्केव मिरर की बात कर रहा हूँ, हाँ, कॉन्केव मिरर में जब आप कुछ चीज़ देखोगे ना तो आपको थोड़ा सा दिखाई देगा, मतलब ज़्यादा एरिया आपको दिखाई नहीं देगा। बट अगर आप कॉन्वेक्स देखोगे तो आप बहुत वाइड एंगल में देख सकते हो बहुत चीज़ों को, ठीक है क्या। ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है किसके बीच में, कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के बीच में। पर ये सारी चीज़ समझने से पहले ना हमको ज़रा मिरर से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट समझना पड़ेगा, ठीक है। तो उस कंसेप्ट को हम लोग कॉन्वेक्स मिरर से भी समझ सकते हैं, कॉन्केव मिरर से भी समझ सकते हैं, बट मैं आपको ना कॉन्केव मिरर से समझाऊंगा ताकि आप इजीली वो सारे टर्म्स को समझ जाओ। मिरर के अंदर वो सारे टर्म्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आओ अभी हम लोग समझते हैं terms related to mirror, spherical mirror. Clear रहेगा? ओके। तो ये मैंने आपके सामने ना एक कॉन्केव मिरर लिया हुआ है। क्या लिया हुआ है? Concave mirror. Now what is concave mirror? You all know. Concave mirror वो मिरर होता है जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस इनर साइड होता है। देखो ये अंदर की तरफ रिफ्लेक्टिंग सरफेस है एंड जो इसका कोटिंग होता है वो आउटसाइड होता है, यानी बाहर की तरफ होता है, ठीक है। तो देखो पीछे की तरफ, बाहर की तरफ क्या है? कोटिंग है। ये चीज़ क्लियर रहेगा पक्का? ओके। नाउ ये जो स्पीयर है ना, सॉरी स्पीयर बोल रहा हूँ, ये जो आपका मिरर है ना, ये मिरर का जो एकदम सेंटर वाला पॉइंट होता है, मिरर का सेंटर बोला, ठीक है, ये मिरर का जो सेंटर है यानी कि ये पॉइंट, यहाँ पर एक पॉइंट होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, पोल बोलते हैं। ये चीज़ क्लियर रहेगा। तो याद रखना आपका जो मिरर है अगर उसका सेंटर मैं बोलूँ तो उस मिरर के सेंटर को मैं बोलूँगा पोल। ये चीज़ क्लियर है। अब ये मिरर जो है ना, ये किसी ना तो किसी स्पीयर से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? किसी ना तो किसी स्पीयर से बना हुआ है। ये चीज़ क्लियर है। ये जिस स्पीयर से बना हुआ है ना, उस स्पीयर का भी कुछ सेंटर होगा। यस ऑफ कोर्स सर, उस स्पीयर का भी सेंटर होगा। उस सेंटर को, उस स्पीयर के सेंटर को हम बोलेंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या बोलेंगे? Centre of curvature. याद रखना पोल को आप पी से डिनोट करते हो और सेंटर ऑफ कर्वेचर को आप सी से डिनोट करते हो। बोलो बात समझ आ रही है? पक्का? बहुत बढ़िया। अब याद रखना सेंटर ऑफ कर्वेचर से पोल तक के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना, उस डिस्टेंस को आप बोलते हो रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हो? Radius of curvature. Sir मेरा एक डाउट है सर, इसे हम लोग रेडियस क्यों बोलते हैं? बिकॉज देखो ना, स्पीयर है ना ये, और स्पीयर के सेंटर से यहाँ तक, इसको आप सरकमफ्रेंस फिलहाल के लिए समझो, सरकमफ्रेंस तक का जो डिस्टेंस होता है उसको आप रेडियस ही तो बोलते हो, और यहाँ पे आपका सरकमफ्रेंस तो कर्वेचर है, है ना, मतलब ये मिरर है इसी को कर्वेचर बोलते हैं, ठीक है, ये तो कर्वेचर है, तो ये तो आपका क्या हो गया, रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गया ना, इसके लिए क्लियर रहेगा। Okay, now principal axis, principal axis क्या होता है? प्रिंसिपल एक्सिस जो है ना वो एक ना इमेजिनरी लाइन है, ये असली में होता तो नहीं है बट हम इसको इमेजिन करते हैं। क्या करते हैं? इमेजिन करते हैं। तो ये क्या है? ये एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो सेंटर और पोल दोनों से पास होकर जाती है, ठीक है। तो अगर आपने कोई मिरर के पास एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर लिया जो सेंटर और पोल से पास होकर जाए, तो उस इमेजिनरी लाइन को आप क्या बोलोगे? प्रिंसिपल एक्सिस बोलोगे। क्या बोलोगे? Principal axis. नाउ एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, कभी भी आप कॉन्केव मिरर से, सिर्फ कॉन्केव मिरर के लिए, हाँ, किसी आप कॉन्केव मिरर से लाइट को जब रिफ्लेक्ट करोगे और जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो तो हमेशा यहाँ से पास होकर जाएगा, ठीक है, यहाँ से पास होकर जाएगा। वैसे ही अगर आप इस तरफ से भी कोई एक पैरेलल लाइन बनाते हो, ये फिलहाल मेरा पैरेलल लाइन बन नहीं रहा है, बट अगर आप ऐसे एक पैरेलल लाइन बनाते हो तो वो पैरेलल लाइन ना ये प्रिंसिपल एक्सिस पे कुछ एक पॉइंट से पास होकर जाएगा, और जिस पॉइंट से पास होकर जाएगा उस पॉइंट को आप बोलोगे फोकस। क्या बोलोगे? फोकस। क्लियर रहेगा। अच्छा, इसको फोकस क्यों बोलते हैं? बिकॉज ये क्या करता है ना, कॉन्केव मिरर क्या करता है ना, जितनी भी लाइट रेस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है ना, उन लाइट रेस को वो ना एक पर्टिकुलर पॉइंट से क्या कराता है, पास होने देता है, ठीक है। वो पर्टिकुलर पॉइंट एक सिंपल पॉइंट है, वो एक छोटा सा पॉइंट एक जगह पे पूरी लाइट को क्या कर देता है, फोकस कर देता है। कौन? कॉन्केव मिरर, ठीक है। इसलिए इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोकस। क्लियर रहेगा, जिसको हम लोग कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं और इसको प्रिंसिपल फोकस भी कहा जाता है। क्लियर रहेगा। अब याद रखना, इस प्रिंसिपल फोकस से पोल तक के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं फोकल लेंथ। क्या बोलते हैं? Focal length. जैसे रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है सेंटर से पोल तक के बीच का डिस्टेंस, उसी तरह फोकस से पोल तक के डिस्टेंस को फोकल लेंथ बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Focal length. एंड एक इंपॉर्टेंट बात, फोकल लेंथ जो है वो हमेशा रेडियस का आधा होता है। मतलब अगर आपका रेडियस फोर रहा तो फोकल लेंथ टू होगा, अगर आपका रेडियस सिक्स रहा तो फोकल लेंथ थ्री होगा। तो बताओ अगर आपका रेडियस टेन रहा तो फोकल लेंथ कितना होगा? बताओ बताओ, सोचो। करेक्ट, फाइव होगा। क्लियर है क्या? पक्का? कोई डाउट यहाँ तक नहीं? तो इसको आप लिख सकते हो। क्या लिखा हुआ है देखो, पोल क्या होता है? The centre of mirror surface, ये जो आपका मिरर सरफेस है इसका सेंटर, इसी को हम लोग बोलते हैं पोल। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है? The mirror is a part of sphere, जो आपका मिरर है वो एक स्पीयर का पार्ट है। And centre of same sphere, और उसी स्पीयर के सेंटर को आप बोलोगे सेंटर ऑफ कर्वेचर। सी बहुत ईजी है। रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है? तो radius of curvature of mirror is a part, ओह ये क्या है? The radius of sphere of which mirror is a part is called radius of curvature. मतलब जिस स्पीयर का रेडियस, जिस स्पीयर का मतलब जो स्पीयर का पार्ट है ये मिरर, उसके रेडियस को हम लोग क्या बोलते हैं? Radius of curvature. नहीं समझे? मतलब कि इस स्पीयर का कुछ रेडियस होगा ना, और जो स्पीयर है ये एक मिरर का पार्ट है, तो उस स्पीयर का जो रेडियस होगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है? प्रिंसिपल एक्सिस जो है वो एक स्ट्रेट लाइन है जो कहाँ से पास होता है? पोल से लेकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर तक पास होता है। प्रिंसिपल फोकस क्या होता है? प्रिंसिपल फोकस यानी कि कोई भी इंसिडेंट रे, यानी कि जो लाइट रे मिरर की तरफ आती है उसे हम लोग इंसिडेंट रे कहते हैं। ठीक है। तो मिरर के पास आने वाली जो लाइट रे है यानी कि जो इंसिडेंट रे है, अगर वो पैरेलल रही किसके? प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो क्या होता है? वो कॉन्केव मिरर में ना आफ्टर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बाद एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके मिलती है और उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं फोकस। जैसा कि मैंने बताया, अगर पैरेलली गया तो रिफ्लेक्शन होने के बाद एक पॉइंट पे आके मिलती है, उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस के फोकस बोलते हैं। ठीक है। तो प्रिंसिपल फोकस। फोकल लेंथ क्या होता है? Distance between pole and principal focus. तो प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच का जो डिस्टेंस है उसी को हम लोग बोलते हैं फोकल लेंथ। याद रखना, एक मिनट, यस, क्या बोल रहा हूँ मैं, जो आपका फोकल लेंथ है वो हमेशा रेडियस का क्या होता है? हाफ। तो रेडियस आपका जो भी हो उसको आप आधा कर दोगे तो फोकल लेंथ मिल जाएगा आपको। क्लियर रहेगा कि ये सारी बातें? पक्का, कोई डाउट यहाँ तक नहीं है। ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि उन्हें भी ये टॉपिक समझ में आ जाए। अगर आपको इस टॉपिक का नोट्स चाहिए, हैंड रिटन जैसा ये नोट्स आपको दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये नोट्स चाहिए तो आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हो। हमारे Instagram हैंडल का नाम है halwaphysics, आपको वहाँ पे वो आईडी मिलेगा, आप उसमें देख सकते हो। वहाँ पे हमने और भी नोट्स को अपलोड किया हुआ है, आप वहाँ से भी नोट्स ले सकते हो। ठीक है। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।